So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, आप लोग जब WhatsApp पे वीडियो कॉल करते तो आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस किया होगा, रीकनेक्टिंग की आपको प्रॉब्लम आती है। जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे, रीकनेक्टिंग की आपको प्रॉब्लम आती है। तो बेसिकली इसका रीज़न क्या है एंड इसका सॉल्यूशन क्या है वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो, यहाँ पे हम अपना WhatsApp ओपन करते हैं। अब यहाँ पे हम किसी को भी वीडियो कॉल करते हैं, ठीक है। वीडियो कॉल यहाँ पे हमने क्लिक किया तो देखिए रीकनेक्टिंग की जो प्रॉब्लम आती है उसका आ, सबसे बड़ा रीज़न होता है कि आपके डिवाइस का इंटरनेट, ठीक है। अगर आपके डिवाइस का इंटरनेट काफ़ी ज़्यादा स्लो है या फिर वो काफ़ी बफर करता है तो बफरिंग की वजह से आपको रिकनेक्टिंग की प्रॉब्लम आती है, ठीक है। बाकी ये WhatsApp का कोई भी इशू नहीं है, ना ही आपके फ़ोन का इशू है। ये इशू है तो सिर्फ आपके इंटरनेट का, इंटरनेट की वजह से आपको ये प्रॉब्लम आती है। अगर आपका इंटरनेट काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो आपको ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। ओके, सो आई होप आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.